तो साथियों, haryana के चुनाव की घोषणा हो चुकी है और haryana के चुनाव के घोषणा होते ही सभी दलों में खलबली मच गई। भारतीय जनता पार्टी की पहली लिस्ट दो दिन पहले आई और जैसे ही लिस्ट आई वहां पे इस्तीफों का दौर चालू हो गया। यानी कि इस बार haryana को जो चुनाव है वो काफी ही अलग और रोमांचक होने वाला है। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस ने जो पहलवान है विनेश फोगाट, उनको टिकट दे दिया है। तो ये भी एक चर्चा बन गई है कि ये जो पहलवानों ने जो आंदोलन किया था और उसमें उन्होंने आरोप लगाया था भाजपा सांसद बृजभूषण सिंह के ऊपर यौन शोषण का, उसको लेकर के भी राजनीति तेज हो गई है, क्योंकि हर जगह ये कहा जा रहा है कि ये सब कांग्रेस की चाल थी और कांग्रेस ने इस आंदोलन को प्रायोजित किया था, जिसके चलते ये सब कुछ हुआ है। लेकिन आज मैं बात करूंगा haryana के चुनाव के बारे में। haryana me bjp की पहली सूची आते ही सियासी भूचाल आ गया और 24 घंटे के अंदर haryana भाजपा के 6 बड़े नेताओं ने इस्तीफा दे दिया है, पार्टी छोड़ दी है और निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। पार्टी में इस्तीफों का दौर जारी है और जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तब तक ऐसी खबर आ रही है कि लगभग 20 नेताओं ने haryana में भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता छोड़ दी है और वो अलग दलों से तथा निर्दलीय चुनाव लड़ने का मन बना चुके हैं। मैं बात करूं कि 24 घंटे के भीतर जिन लोगों ने पार्टी छोड़ी उनमें एक कैबिनेट मंत्री, एक विधायक समेत कुल 7 नेताओं ने पार्टी छोड़ी है। वहीं लगभग 13-14 और भी बड़े नेता हैं जिन्होंने ऐलान कर दिया है। लेकिन जो ऑफिशियली सूचना आ रही है उसके मुताबिक पार्टी छोड़ने वालों में सुखविंदर श्योरान, लक्ष्मण नापा, रंजीत चौटाला, जीएल शर्मा, सुनील राव, आदित्य चौटाला और पूर्व में मंत्री रहे कर्णदेव कंबोज का नाम शामिल है। इसके अलावा एक जो बड़ा हंगामा मचा हुआ है haryana में वो है सावित्री जिंदल और नवीन गोयल। इन दोनों लोगों ने भी निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है और बीजेपी ने बुधवार को 67 उम्मीदवारों की एक सूची जारी की थी। इसमें रंजीत चौटाला का टिकट दिया गया था। चौटाला चौटाला ने गुरुवार दोपहर में बीजेपी से इस्तीफा दे दिया और राजनीतिक हलकों में यह चर्चा है कि कांग्रेस बीजेपी में उठी बगावत को भुना सकती है और कई नेताओं को वो टिकट दे सकती है। यानी कि कांग्रेस भी मौके की तलाश में है कि जैसे ही कुछ जो भारतीय जनता पार्टी से लोग छोड़ते हैं टिकट, जो इस्तीफा देते हैं, उन लोगों को कांग्रेस अपने दल में शामिल करा करके और टिकट देने के फिराक में है। यानी कि इस बार जो haryana का जो चुनाव है वो काफ़ी ही ज़्यादा रोमांचक होने वाला है और इस रोमांचक चुनाव में कौन कौन अभी आगे किस किस दल में शामिल होता है और कौन कहां से टिकट लेता है, ये तो देखने वाली बात है।